Hey guys, welcome back to Rxpharmachat. So guys, आज मैं आपके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आई हूँ जिसका नाम है motion sickness during the travelling. मतलब कि जब हम ट्रैवल करते हैं तो कई बार हमें क्या होने लग जाता है, वॉमिटिंग की फील आती है या जी मचलाने लग जाता है या हमें नोजिया होने लग जाता है, सिर, सिर चकराने लग जाता है। तो ये क्या प्रॉब्लम्स है, Motion Sickness क्यों होता है, इसके symptoms क्या-क्या होते हैं, किस तरह इसको रोका जा सकता है और किस तरह इसको घरेलू उपचार इसका किया जा सकता है या फिर इसको किस तरह होम Allopathic मेडिसिन के द्वारा ट्रीट किया जा सकता है। तो चलिए गाइस, आज की video को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Motion Sickness जो है वो कोई एक बीमारी नहीं है, कोई डिजीज नहीं है। It is usually occurs when we are the travelling by the car, boat, plane, bus, train. मतलब कि ये ऐसी प्रॉब्लम है जो ड्यूरिंग Traveling के प्रोड्यूस होती है। जब हम ट्रैवल करते हैं किसी कार के द्वारा या लंबा सफ़र करते हैं, बोट में, एरोप्लेन में या बस में या फिर ट्रेन में, तो ये क्या होता है, मोस्टली पीपल्स में ये देखा गया, मोस्टली पर्सन्स में ये देखा गया, जब पर्सन्स हिली एरिया में, मतलब पहाड़ी इलाके में जब वो सफ़र करते हैं तो उस कंडीशन में ऐसी प्रॉब्लम्स होने लग जाती है, Motion Sickness की प्रॉब्लम वहाँ पे देखी जाती है। तो क्या होता है गाइस, इन दिस कंडीशन, इस कंडीशन में क्या होता है, the body sensory organs send to a send a mixed message to the brain causing the vomiting, nausea, light headedness, ear sounds and the dizziness. ये क्या प्रॉब्लम होती है, ये एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें हमारी जो बॉडी के सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे ब्रेन को एक मिक्स्ड मैसेज सेंड करते हैं। वो मिक्स्ड मैसेज क्या होता है कि हमारा ब्रेन ये फील करता है, हमारा ब्रेन को ये फीलिंग आने लग जाती है कि अब मुझे वॉमिटिंग होने वाली है, मेरी बॉडी में यहाँ सिर चकराने लग गया है, अब मुझे उल्टी को आन, उल्टी आने को दिल कर रहा है, मुझे नोजिया हो रहा है, या मुझे लाइट हेडेडनेस, हल्की सी मुझे सिर दर्द शुरू होने वाली है, या मुझे यहाँ पे बिल्कुल चक्कर से आने शुरू हो गए हैं। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स जो है, इस तरह की जो मैसेज है, ये हमारे बॉडी के जो सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं वो हमारे ब्रेन में सेंड करते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी उस कंडीशन को इस तरह से अलाउ करती है, इस तरह से हमारी जो सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं वो हम इस तरह से फील करते हैं। हमारे फिर माइंड क्या करता है, हमारा जो ब्रेन है वो इस तरह से हो जाता है कि अब हमें ये वाली कंडीशन होने वाली है, हमें Motion Sickness की प्रॉब्लम स्टार्ट होने वाली है। तो क्या है guys, it is not life time. ये जो प्रॉब्लम होती है ये लाइफ टाइम नहीं चलती है, ये कुछ ही टाइम की होती है। It can be unpleasant travelling. ये क्या करती है, जब हम ट्रैवल शुरू करते हैं, सफ़र शुरू करते हैं, तो ये हमारे ट्रैवल को, हमारे सफ़र को बिल्कुल अनप्लीजेंट कर देती है, बिल्कुल मतलब उसमें पर्सन को मज़ा नहीं आता है Traveling करने का। Planning during the travelling may reduce, prevent and avoid this effects. अगर हम प्लानिंग के साथ चलें, अगर किसी पर्सन को ये प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, जब पर्सन को पता है कि मैं ट्रैवल करता हूँ किसी बस में, ट्रेन में, बोट में या एरोप्लेन में, तो मुझे Motion Sickness की प्रॉब्लम होने लग जाती है। अगर वो प्लानिंग के साथ चलें कि इस टाइम अगर मुझे ये प्रॉब्लम होएगी, अब अगर मैं सफ़र करूँगा तो ये प्रॉब्लम स्टार्ट होने वाली है, और वो प्लानिंग के साथ करें कि मुझे ये लेना चाहिए, ये प्रिकॉशंस लेना चाहिए, ये मेडिसिन साथ में रखनी चाहिए, तो हम इसके जो इफ़ेक्ट्स होते हैं, साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, तो उसको प्रिवेंट भी किया जा सकता है, उसको अवॉइड भी किया जा सकता है। तो Motion Sickness के मेन रीजंस क्या होते हैं? Motion Sickness में क्या होता है, अगर तो हम बैक सीट पे बैठे रहें, बैक सीट में बैठने से हमें क्या होता है, होरिजन दिखाई नहीं देता है, सामने वाला पोर्शन दिखाई नहीं देता है, हमें साइड के पोर्शन, जैसे गाड़ी के साइड के पोर्शन दिखते हैं, तो हमें ऐसे लगता है कि जैसे ऐसे गाड़ी घूम रहे हैं हिली एरिया में या किसी और एरिया में जा रहे हैं, तो वहाँ पे जैसे हमारे माइंड जो है, जो हमारी आंखें हैं एकदम से चकराने लग जाती हैं। तो चकराने की वजह से क्या होता है, हम वहाँ पे अनेबल हो जाते हैं देखने के लिए, क्योंकि हमें बिल्कुल भी मतलब आ, सही नहीं पोर्शन दिखाई देता, होरिजन हमें नहीं दिखाई देता है वहाँ पे। तो इस वजह से यहाँ Motion Sickness की वहाँ प्रॉब्लम हो जाती है। हमारा माइंड इस तरह से वहाँ पे सेट हो जाता है कि अब मुझे चक्कर से आने स्टार्ट हो गए हैं। सेकंड है रीडिंग, मतलब कि कोई पर्सन अगर चलती हुई गाड़ी में, चलती हुई कार में या बस में पढ़ रहा है, वो मोबाइल पे या लैपटॉप पे लगातार काम कर रहा है, वो अपनी एक नज़र टिका के वहाँ पे वर्क कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, अगर वो कार में जाते टाइम या एरोप्लेन में जाते टाइम वहाँ पे अपनी नज़र टिका के पढ़ रहे हैं, तो वहाँ पे भी ये प्रॉब्लम, Motion Sickness की प्रॉब्लम देखी जाती है। Not getting enough air in the car, अगर आप कार से जा रहे हैं या आप ट्रेन से जा रहे हैं, बस से जा रहे हैं, तो आप मतलब कि विंडो सीट के पास नहीं बैठे हैं, आपको इनफ एयर, जितनी आपको एयर मिलनी चाहिए, जितनी आपको बाहर की हवा मिलनी चाहिए, उतनी आपको नहीं मिल रही है, तो आपको वहाँ पे एक सफोकेशन सी फील होती है, मतलब आपको घुटन सी फील होने लग जाती है, जिसकी वजह से आपका जी मिचलाने लग जाता है, वहाँ पे उल्टी के दिल करता है, वहाँ पे मतलब कि हमें सिर दर्द होना शुरू हो जाता है या नोजिया की प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है, एक चक्कर से आने शुरू हो जाते हैं। तो क्या है गाइस, it is ये प्रॉब्लम जो है मोस्टली सीन की गई है एल्डर्स पेशेंट में, जो मतलब कि थोड़े सिक्सटी ईयर से जो अबव होते हैं उनमें ये प्रॉब्लम देखी गई है, प्रेग्नेंट वुमेन्स में ये प्रॉब्लम देखी गई है और ये चिल्ड्रंस में देखी गई है जिनकी एज फाइव टू ट्वेल्व होती है। मोस्टली ये उन पीपल्स में भी देखी गई है जिनको माइग्रेन हेडेक होती है, मतलब जिनको माइग्रेन की सिरदर्द रहती है लगातार, उनके सिर, सिर में थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम के बाद थोड़ी थोड़ी अगर कोई कंडीशन आ जाए या कोई बर्डन वाला काम आ जाए तो उनको सिर दर्द होना शुरू हो जाती है। माइग्रेन के पेशेंट ऐसे होते हैं कि उनकी सिर दर्द चलती ही रहती है, थोड़े टाइम ठीक रही, थोड़े टाइम उनको उन्होंने मेडिसिन ले ली, फिर उनकी सिर दर्द शुरू हो गई, फिर ठीक हुई, फिर शुरू हो गए। तो क्या होता है, जो माइग्रेन के ऐसे पेशेंट होते हैं, माइग्रेन की जिन्हों जिनको हेडेक रहती है, सिर दर्द रहती है, उन पेशेंट में, उन पर्सन्स में ये प्रॉब्लम ज़्यादा देखी गई है, Motion Sickness की प्रॉब्लम। तो क्या होता है गाइस, कई बार ये जेनेटिकली भी फैलता है, मतलब कि जैसे हमारे बाप दादाओं को ऐसे बस में प्रॉब्लम हो रही है, कार में प्रॉब्लम हो रही है या ट्रेन में प्रॉब्लम हो रही है, तो उनके आगे बच्चों को भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार ये जेनेटिकली वहाँ पे देखा गया। तो समटाइम क्या होता है, ये यंगर पर्सन्स में भी देखा गया, यंगर जो मेनली जो वुमेन्स होती हैं उनमें ये प्रॉब्लम देखी जाती है, प्रेग्नेंट वुमेन में भी ये देखी जाती है, क्योंकि जो पर्सन्स होते हैं, जो मेल्स होते हैं, वो बाहर की Traveling ज़्यादा कर, करते रहते हैं, मतलब उनको अंदर बाहर जाना पड़ता अपने काम के रिगार्डिंग, अपनी जो बिजनेस के रिगार्डिंग। लेकिन जो वुमेन्स होती हैं वो अपने घरों में ही रहती हैं मोस्टली, तो घरों में रहने की वजह से जब एकदम से वो सफ़र शुरू करती हैं तो उनको ये वाली प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है और Motion Sickness की प्रॉब्लम वहाँ देखी जाती है। और ये जेनेटिकली भी ऐसे होता है कि जो फीमेल्स होती हैं उनमें मेल्स के अकॉर्डिंगली फीमेल में मतलब ज़्यादा ये Motion Sickness की प्रॉब्लम देखी जाती है गाइस। तो वंस द मोशन स्टॉप, जैसे मतलब कि हमें गाड़ी में या फिर हमारी कार में, एरोप्लेन में या बस में, ट्रेन में, जिससे भी हम ट्रैवल कर रहे हैं, तो एक बार जब हमें उल्टी आ जाती है, हमें या सिर दर्द हो गई एकदम से, मतलब हमारी जो वोमिटिंग हो गई, तो वोमिटिंग होने के बाद क्या होता है, जैसे ही हमारी Motion Sickness जो है वो मोशन स्टॉप हो गए तो हमें रिलीफ सा फील होता है। जब उल्टी आ जाती है उसके बाद हमें सांस की दिक्कत भी वहाँ पे नहीं होती है, सफोकेशन फील नहीं होती है, अंदर की जो घुटन होती है वो एकदम से बाहर निकल जाती है। तो गाइज ये क्या होता है, फिर उसके बाद जो पर्सन होता है, जो जो इफेक्टेड होता है, मतलब कि जिसको Motion Sickness की प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके बाद वो बेटर फील करने लग जाता है। रेयर केसेस में क्या होता है, जो Motion Sickness की प्रॉब्लम होती है वो इनर ईयर से स्टार्ट होती है। इनर ईयर मतलब जैसे कि हिली एरियाज में जाते हैं या फिर हम ऊपर की तरफ जाते हैं, मतलब जैसे जैसे आसमान की तरफ या एरोप्लेन में जा रहे हैं या बोट बोट में जा रहे हैं, या फिर ऐसी मतलब जो भीड़ भड़ाके में जा रहे हैं हम, जैसे बस में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है या ट्रेन में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, तो उस कंडीशन में क्या होती है, जब बंदे को सफोकेशन प्रॉब्लम होने लग जाती है, तो कई कंडीशन ऐसी होती है कि इनर ईयर में हमें एक बीप की आवाज़ वहाँ पे सुनती है, टू जैसे आवाज़ हमारे कानों में आने लग जाती है। हमें ऐसे होता है कि सिर्फ हमें यही बीप सुनाई दे रही है और कुछ नहीं हमें सुनाई दे रहा, ना ही कोई शोर सुनाई दे रहा, मतलब जैसे ऐसे लगता है कि जैसे हमारे कान बिल्कुल बंद हो चुके हैं। तो उस कंडीशन में क्या होती है, हमारे जब कान बंद हो जाते हैं इनर ईयर से ये प्रॉब्लम शुरू होने लग जाती है। हमारे जो बॉडी के सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं वो हमारे ब्रेन में एक मैसेज पहुंचाते हैं कि अब मुझे ये प्रॉब्लम होने वाली है, मुझे ये वॉमिटिंग की प्रॉब्लम होने वाली है, या मुझे नोजिया की प्रॉब्लम होने वाली है, या मुझे हेडेक की प्रॉब्लम होने वाली है, या मुझे चक्कर आने शुरू हो जाते हैं। तो हमारा ब्रेन वही फील कर लेता है, वही एक्सेप्ट करता है जो हमारे ऑर्गन्स, सेंसरी ऑर्गन जो मैसेज भेजते हैं। तो इस तरह से गाइज क्या होता है, हमें वहाँ पे Motion Sickness की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है समटाइम। तो क्या होता है गाइज, अगर हम इसकी प्रिकॉशन लेके चले, अगर हम इसकी आ, कोई मेडिसिन लेके चले, तो वहाँ पे क्या होता है, इस Motion Sickness के जो भी इफेक्ट होते हैं उसको रोका जा सकता है, उससे होने वाले जो भी फर्दर प्रॉब्लम्स होती हैं उनको रोका जा सकता है। आगे बात करते हैं गाइस हम symptoms की, मतलब कि इसके क्या क्या लक्षण दिखते हैं जब Motion Sickness की प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। Symptoms are strike without warning, it can occur suddenly. मतलब कि जब इस Motion Sickness की प्रॉब्लम स्टार्ट होती है तो इसके कोई भी लक्षण हमें वहां नहीं दिखते हैं, बिल्कुल नहीं पता चलता है कि ये कब आ जाते हैं किसी पर्सन को, या जब हम घर से स्टार्ट करते हैं अपना सफ़र, अपना ट्रैवल, तो बिल्कुल नहीं पता चलता है कि इस पर्सन को ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। तो गाइस इसके जो symptoms होते हैं वो कुछ इस तरह से हैं। पेल स्किन, मतलब जब ये होता है उससे पहले कुछ नहीं होता, बिल्कुल जस्ट उससे तीन चार मिनट पहले उसको प्रॉब्लम होने लग जाती है, पेल स्किन होने लग जाती है, मतलब एक एकदम से पर्सन पीला सा पड़ जाता है और लाइट लाइट पेल स्किन उसकी होने लग जाती है। हेडेक, मतलब कि सिर दर्द उसको स्टार्ट हो जाती है, पहले उसको बिल्कुल हल्की सी सिर दर्द होती है, उसके बाद वो बढ़ती रहती है। डिजीनेस, मतलब कि उसको चक्कर से आने शुरू हो जाते हैं, पर्सन को ऐसे लगता है जैसे मेरा सिर घूम रहा है। उसके बाद वोमिटिंग, मतलब कि उसको उल्टी का दिल करता है, उसका जी सा मचलाने लग जाता है कि अब मतलब कि अब उसको उल्टी आने लगी, अब उल्टी आने लगी। उसके बाद कोल्ड स्वेट, उसको ठंडे पसीने आने शुरू हो जाते हैं। सफोकेशन, सफोकेशन में क्या होता है, उसको घुटन सी फील होने लग जाती है। इंक्रीज सलाइवा, उसका सलाइवेशन मतलब बढ़ जाता है, बिल्कुल उसके जो थूक की लार होती है वो बढ़ने लग जाती है। इरिटेशन, उसको अपने माइंड में एकदम से उसको अपने आप से इरिटेशन होना स्टार्ट हो जाता है। टायर्डनेस, थकावट होने लग जाती है, बहुत ज़्यादा टायर्डनेस होने लग जाती है। माइंड अपसेट, और बंदा बिल्कुल भी अपसेट हो जाता है, वहाँ पे उसका माइंड बिल्कुल नहीं सोच पाता कि अब मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। जो इसके symptoms हैं उसके आने का बिल्कुल पता नहीं चलता है, लेकिन इसमें क्या होता है, जो पर्सन होता है वह बिल्कुल अपसेट हो जाता है, उसको उल्टी का दिल करता है और थोड़े टाइम के टाइम में उसने थोड़े ही मिनट के अंदर उसको उल्टी आ जाती है और जब उसको वॉमिटिंग आ जाती है पर्सन को तो उसके बाद वो रिलैक्स फील करता है। तो ये मोस्टली कब होता है, जब पर्सन जो है वो या तो भूखे पेट ट्रैवल कर रहा है या बहुत ज़्यादा साल्टी या बहुत ज़्यादा उसने जो फ्राइड है वो फूड खा लिया है या फिर उसको ऐसी प्रॉब्लम पहले से हो रही है तो ये प्रॉब्लम इसकी वजह से होने लग जाता है। तो क्या होता है गाइस, इसमें जी भी मचलाने लग जाता है पर्सन का। सबसे पहले क्या होता है, उल्टी को मन करता है, उसके बाद जो पर्सन है उसको ठंडे पसीने आने शुरू हो जाते हैं। ठंडे पसीने आने के बाद उसको एकदम से उल्टी आ जाती है। जब उल्टी आती है तो पर्सन रिलैक्स फील करता है, तो उसके बाद उसको बहुत ज़्यादा टायर्ड फील होता है, बहुत ज़्यादा उसको थकावट फील होती है और पर्सन ऐसे करता है कि जैसे मैं अपने बैक के बल, मतलब अपनी पीठ के बल लेट जाऊँ, एकदम से आराम कर लूँ। तो अब बात करते हैं गाइज इसके कॉजेज की। कॉजेज मतलब रीजन, किस वजह से ये होने लग जाता है। Traveling इन हिली एरियाज, मतलब कि पहाड़ी इलाकों में मोस्टली जब पर्सन जाता है, ट्रैवल करता है, सफ़र करता है, घूमने फिरने जाता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, हिली एरियाज में, पहाड़ी इलाके में सफ़र करने से ये प्रॉब्लम अक्सर पर्सन्स को हो जाती है। When we are not change our position during the travelling for long time, जब हम लंबे समय तक एक ही पोजीशन में बैठे रहें, अपनी पोजीशन चेंज ना करें, अगर हम सीधे बैठे हैं तो सीधे ही बैठे रहें, अगर हम टेढ़े बैठे हैं तो टेढ़े ही बैठे रहें और अपनी पोजीशन चेंज नहीं करते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है, हमारे जो जी I T, जी आई होती है वो उस वहाँ पे प्रॉब्लम्स होने लग जाती है और हमारा माइंड इस तरह करता है कि हमें उल्टी आनी स्टार्ट हो जाती है और वहाँ पे लॉन्ग टाइम अपनी सेम पोजीशन के कारण ये प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। Travelling in aeroplane first time, अगर हम फर्स्ट टाइम एरोप्लेन में सफ़र कर रहे हैं, एरोप्लेन के थ्रू जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में भी फर्स्ट टाइम पर्सन को ये प्रॉब्लम देखी जाती है। Travelling in bus with crowd, मतलब कि उस बस में ट्रैवल करना जिसमें बहुत ज़्यादा भीड़ हो, सफोकेशन हो, सांस आने में वहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, तो वहाँ पे भी ये प्रॉब्लम देखी जाती है। एम्प्टी स्टमक और over eating during the travel, अगर हम भूखे पेट हैं, सफ़र कर लिए स्टार्ट कर लिया तो भूखे पेट है, कुछ खाया पिया नहीं है और हमें ओवर ईटिंग कर लिया, बहुत ज़्यादा खा लिया, या तो भूखे हैं या बहुत ज़्यादा खा लिया, जितना खाना चाहिए उससे भी ज़्यादा खा लिया, तो उस कंडीशन में भी हमें Motion Sickness की प्रॉब्लम देखी जाती है। Use of salty and fried food, मतलब कि बहुत ज़्यादा चटपटा खा लिया हमने या फिर वहाँ पे हमने साल्टी फूड बहुत ज़्यादा खा लिया, तो उस कंडीशन में भी अगर तला भुना खाने की वजह से भी Motion Sickness की प्रॉब्लम अकर हो सकती है। साइकोलॉजी फैक्टर्स, और मोस्टली ये क्या होता है, साइकोलॉजी फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करते हैं इसके जो कारण होते हैं, इसके जो लक्षण होते हैं।
क्योंकि कई पर्सन्स को ऐसे होता है कि अब जब मैं ट्रैवल करने वाला हूँ तो मुझे उल्टी की प्रॉब्लम हो जाएगी, मुझे हेडेक की प्रॉब्लम हो जाएगी। और ये डिपेंड करता है मतलब साइकोलॉजी फैक्टर्स के ऊपर। जब पर्सन ऐसा सोचता है, जब वो उसके सेंसरी ऑर्गन्स जो है उसके माइंड को ऐसा मैसेज सेंड कर देते हैं कि अब मुझे उल्टी की फीलिंग होने वाली है, अब मुझे हर बार मुझे उल्टी आ जाती है तो हर बार मुझे सिर चकराने लग जाता, तो वो मैसेज मतलब उसका माइंड जो है वो एक्सेप्ट कर लेता है और उसका माइंड वही करने लग जाता है जो वो अपनी मतलब माइंड में सोचता है। तो इस तरह से मतलब इसके जो इफ़ेक्ट हैं वहाँ पे Motion Sickness के इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। आगे बात करते हैं गाइस हम ट्रीटमेंट की, कैसे इसको मतलब रोका जा सकता है। सी द अपवर्ड, मतलब जब हम किसी कार से जा रहे हैं, ट्रेन से जा रहे हैं या बस से जा रहे हैं तो हमें ऊपर की तरफ देखना चाहिए। लगातार हम सी नीचे को सिर झुका के देखते रहते हैं तो जैसे जैसे हमारी गाड़ी घूमती है, जैसे जैसे सड़कों पे गाड़ी जाती है तो वैसे वैसे हमारा सिर चकराने लग जाता है और वहाँ पे चक्कर आने शुरू हो जाते हैं और Motion Sickness की प्रॉब्लम स्टार्ट होने लग जाती है। Change the position to see, मतलब कि अपनी देखने की पोजीशन हमें थोड़े थोड़े टाइम के बाद चेंज करनी चाहिए। Get some air, change sitting position, मतलब कि कुछ एयर लें, कुछ बाहर की एयर। ये नहीं कि आप जब सफ़र कर रहे हैं तो गाड़ी के शीशे बंद करके या बसेस के शीशे बंद हो तो इस तरह से आप सफ़र कर रहे हैं। तो जहाँ भी आप मतलब विंडो सीट पे बैठे हैं या कार में बैठे हैं तो अपनी पोजीशन वहाँ पे इस तरह चेंज करें कि आपको बाहर की एयर भी फील हो, आपकी बाहर की ठंडी हवा भी आपको आए। तो इस तरह से मतलब सफोकेशन की प्रॉब्लम वहाँ पे नहीं होती है, जिससे फर्दर हमें Motion Sickness भी अवॉइड हो जाता है। डीप ब्रीथ, गहरी सांस लेनी चाहिए। इस कंडीशन में क्या करनी चाहिए, हमें सांस छोड़नी चाहिए, सांस लेनी चाहिए अपने नोज़ और माउथ दोनों से ही। मतलब इस कंडीशन में क्या होता है, जब हम माउथ से या फिर नोज़ से दोनों से सांस इस तरह से गहरी सांस लेते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होता है और Motion Sickness वहाँ पे अवॉइड होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है गाइस, टेक लाइट फूड। जब हम सफ़र करने वाले हैं, सफ़र हम अपना ट्रैवल शुरू करने वाले हैं, तो उससे पहले हमें बिल्कुल लाइट फूड लेना चाहिए। आप ब्रेड वगैरह ले सकते हैं या हल्के फुल्के स्नैक्स ले सकते हैं वहाँ पे, तो इस तरह से हमें लाइट फूड वहाँ पे यूज़ करना चाहिए। Sit in front seat of the car, possible हो सके तो आप पिछली सीट छोड़ के आप जो ड्राइवर के साथ वाली सीट होती है तो उसमें आप बैठें, फ्रंट सीट बैठे और अपना शीशा जितना हो अपना मिरर आप खोल के, ग्लास आप खोल के रखें गाड़ी का, जिससे आपको अंदर बाहर जो एयर है बाहर की वो आपको आए और सफोकेशन आपको बिल्कुल फील ना हो। Sit in middle of the boat, अगर आप बोट में ट्रैवल कर रहे हो तो आप मिडल की साइड बैठे, क्योंकि पीछे भी बहुत ज़्यादा जंप लगते हैं और आगे भी इस तरह से प्रॉब्लम होने लग जाती है, तो आप मिडल की साइड बैठे जहाँ पे बिल्कुल भी मतलब हमें प्रॉब्लम नहीं होती है, वहाँ पे जंप भी कम लगते हैं और हमारी जीआईबी में आ, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, स्टमक की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और वहाँ हमें उल्टी आने का और चक्कर आने का और सिर दर्द होने का कोई भी चांस नहीं होता है।
नेक्स्ट है guys, in airplane sit by window look outside. अगर आप एरोप्लेन में सफ़र कर रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, तो आप बाहर की साइड देखें, विंडो साइड सीट पे बैठ के बैठें और बाहर की साइड देखें, जिससे आपको मतलब फ्रेश एयर आती रहे और अंदर की एयर बाहर जाती रहे, जिससे आप बिल्कुल रिफ्रेश रहें। अवॉइड द रैपिड और सडन हेड मूवमेंट। एकदम से अपना सिर ना घुमाएं, एकदम से मतलब अपनी सिर की मूवमेंट ना करें, हेड की मूवमेंट ना करें, जिससे हमारी क्या होता है, एकदम से हमारा सिर भारी होने लग जाता है। एकदम से हम जब सिर ऐसे घुमाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, सिर भारी होने लग जाता है, जिसकी वजह से हमें चक्कर आने का वहाँ पे चांस होता है और आगे जाके हमें वहाँ पे क्या वॉमिटिंग की फीलिंग होने लग जाती है। नेक्स्ट है guys, do not read while travelling. जब आप ट्रैवल कर रहे हो, बस में, कार में, ट्रेन में या एरोप्लेन में बैठे हैं, तो आप बिल्कुल रीडिंग ना करें, बिल्कुल एक चीज़ पे अपना इस तरह से ध्यान लगा के ना बैठें, मोबाइल ज़्यादा देर तक ना देखें, अपने लैपटॉप पे ज़्यादा देर तक काम ना करें, ज़्यादा देर तक आप ज़्यादा टाइम तक बुक्स ना रीड करें। तो इससे क्या होता है, हमारा एक तरफ ध्यान लगाने से हमारा सिर चकराने लग जाता है और हमें वोमिटिंग की वहाँ पे फील होने लग जाती है। इग्नोर अदर इफेक्टेड पर्सन। अगर किसी पर्सन को, साथ वाले पर्सन के पीछे सीट पे बैठे हुए पर्सन को प्रॉब्लम हो रही है, Motion Sickness की प्रॉब्लम, उसको उल्टी आ रही है या उसका वहाँ पे इस तरह से प्रॉब्लम हो रही है Motion Sickness की, तो उसको बिल्कुल अवॉइड करें, उससे अपने मन को बिल्कुल डाइवर्ट कर ले, उसकी तरफ से ध्यान हटा ले, क्योंकि अगर आप उसकी तरफ ध्यान लगाएंगे तो आपका माइंड सेट इस तरह से हो जाएगी कि अब मुझे भी ये प्रॉब्लम होने वाली है और वहाँ पे प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। लिसन सॉफ्ट म्यूज़िक हो, पॉसिबल हो तो आप लिसन, आप हल्का सा म्यूज़िक सुन सकते हैं, मीठा सा म्यूज़िक सुन सकते हैं, जिससे आपका मन डाइवर्ट होएगा और आप वहाँ पे रिलैक्स फील करेंगे। Choose always window seat in bus train. अगर पॉसिबल हो हो सके तो हमेशा क्या करें, एक विंडो सीट चूज़ करें और विंडो सीट का जो ग्लास है वो हमेशा ओपन करके रखें ताकि आपकी जो एयर है वो रिफ्रेश होती रहे ऑलवेज। नेक्स्ट है close your eyes and divert your mind. अपने माइंड को डाइवर्ट करें इस चीज़ की तरफ से कि मुझे अब वॉमिटिंग होने वाली है या मुझे हेडेक हो रहा है, तो मतलब ऐसी थोड़े कुछ चीज़ें करके या मतलब अपना ध्यान किसी और चीज़ में लगा के या अपनी आईज़ को क्लोज़ करके आप अपने माइंड को डाइवर्ट करें और इस तरह अपना माइंड बिल्कुल ना लगाएं कि मुझे वॉमिटिंग होने वाली है या मेरा जी मचला रहा है या मुझे कोई और प्रॉब्लम हो रही है। तो इस तरह से भी हम इसके जो लक्षण होते हैं उसको अवॉइड कर सकते हैं। Drink some water and carbonated beverage. आपको उस टाइम जब आपको ऐसी फीलिंग हो रही है तो आपको थोड़ा पानी पी लेना चाहिए या आपको कार्बोनेटेड वाटर लेना चाहिए या आपको लेमन वाटर ले लेना चाहिए या ऑरेंज का कोई जूस है वो ले लेना चाहिए। तो हल्का फुल्का हमें वहाँ पे ऐसे वाटर जो पीने वाली चीज़ें हैं वो लेनी चाहिए। सो गाइज अब हम बात करते हैं होम रेमेडीज़, घरेलू उपचार फॉर the motion sickness. कौन कौन से ऐसे होम रेमेडीज़ होते हैं जिसके द्वारा हम अपने Motion Sickness को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। तो गाइज सबसे पहले है हमारे पास मैच स्टिक। मैच स्टिक मतलब कि माचिस की तीली, जिससे हम घरों में आ, आ, लकड़ी के साथ आग जलाते हैं। तो ये क्या होता है गाइस, कई बार आपने देखा होगा जो बसेस ड्राइवर होते हैं या ट्रक के ड्राइवर्स होते हैं वो अपने मुंह में एक माचिस की तीली डाल के रखते हैं, क्योंकि जो माचिस की तीली के आगे बारूद सा लगा होता है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है हमें Motion Sickness से रिलीफ करने के लिए। जो Motion Sickness की ड्यूरिंग हमें उल्टी आती है, जी मचलाता है, उसमें बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। लेकिन ध्यान रहे गाइस, ये उसको आगे का जो ब्लैकपन होता है, जो बारूद सा होता है, उसको आपने अंदर नहीं करना है, उसको आपने सिर्फ चूसना है, च्वे करना है बिल्कुल, और अंदर नहीं करना है। जब वो बिल्कुल मेल्ट सी हो जाए तो आपने उसको चेंज कर लेना, दूसरी आप माचिस की तीली आ, मतलब कि मैच स्टिक जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है गाइस। सेकंड वन हम देखते हैं लेमन। लेमन को आप देखते हैं कि जब हम घरों में भी हमें प्रॉब्लम होने लग जाती है वॉमिटिंग की, तो उस पर्सन को जो पेशेंट होता है उसको हम लेमन देते हैं पिंच ऑफ साल्ट के साथ, थोड़ा सा नमक के साथ चाटने के लिए। तो लेमन जो है, जो उसका सिट्रिक एसिड होता है, ये हमारे सलाइवा को क्या करता है, कट ऑफ कर देता है। जो लेमन होता है, हमारी जो एक्स्ट्रा सलाइवा होता है, जो थूक की लार हमारी बनती है, वो इसको बिल्कुल नहीं बनने देता है, और जिसकी वजह से हमें हमारा जी नहीं मचलाता है, जिसकी वजह से हमें वॉमिटिंग की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप यहाँ क्या कर सकते हैं, लेमन का जूस भी पी सकते हैं बिफोर Traveling, और आप यहाँ पे एक टी बना के, जिसमें बिल्कुल आप मिल्क यूज़ नहीं करके ब्लैक टी बना के आप उसमें लेमन डाल के भी पी सकते हैं, लेमन टी बना के पी सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है जब आप ट्रैवल करते हैं। तो थर्ड वन है गाइस हमारे पास जिंजर। जिंजर भी एक बहुत इफेक्टिव रेमेडी है हमारे पास Motion Sickness की ट्रीटमेंट के लिए। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, स्लाइड जिंजर का स्लाइस काट के आप उसको चूस सकते हैं बिफोर Traveling के। उसका जो जूस होता है आप उसको अंदर कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। या मार्केट में इजीली इसका पाउडर मिल सकता है, आप इसका पाउडर भी खा सकते हैं, पानी के साथ ले सकते हैं, या जिंजर टी बना के आप उसमें ऑप्शनली है, यहाँ पे आप हनी डाल सकते हैं, एक चम्मच इसको ले सकते हैं। तो जो जिंजर की कैंडीज़ होती हैं वो भी मार्केट में इजीली अवेलेबल होती हैं, या हनी टस के अंदर भी बिल्कुल जिंजर होता है, तो वो भी आप अगर ड्यूरिंग ट्रैवल के अपने मुंह में डाल के रखें उसको चूसें तो बिल्कुल भी मतलब वॉमिटिंग का या जी मचलाने का दिल वहाँ पे नहीं करता, ये प्रॉब्लम्स हमें वहाँ पे सोल्यूट हो जाती हैं। नेक्स्ट रेमेडी है हमारे पास गार्लिक एंड क्लोव, मतलब कि लहसुन और लौंग। यहाँ पे क्या होता है, जो लहसुन और लौंग है, सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखें कि इस रेमेडी, ये रेमेडी सिर्फ उन पर्सन्स के लिए है जिनको गार्लिक से, जिनको अदरक लहसुन से या फिर लौंग से कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी एलर्जी की प्रॉब्लम नहीं है। कई पर्सनस ऐसे होते हैं जिनको लहसुन से या फिर लौंग से एलर्जी होने लग जाती है, तो वो वो पर्सन इस रेमेडी को यूज़ ना करे। तो कैसे करना है गाइस, दो तीन कलियां लेके जब आप घर से ट्रैवल स्टार्ट करते हैं उससे पहले आप कर, क्या करते हैं, दो तीन कलियां इसकी लेके, दो तीन लहसुन की, उसके बाद आप दो तीन लौंग ले सकते हैं, इसको मुंह में डालिए और अच्छे तरीके से इनको च्वी कीजिए, इनको चबाइए और इसका जो जूस निकलता है आप अंदर कीजिए सलाइवा के साथ ही। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, हमारी ये सफोकेशन से हमें निजात दिलवाती हैं, सफोकेशन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और हमें इससे वॉमिटिंग भी नहीं आती है और हमें इससे हेडेक भी हेडेक की प्रॉब्लम भी नहीं होती है। नेक्स्ट है गाइज हमारे पास पिपरमिंट पुदीना। इसमें क्या होता है, जो पुदीना होता है इसमें मिंट होता है, मतलब कि मेंथोल होता है। ये जो मेंथोल होता है ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है और ये हमारे मसल्स को रिलैक्स कर देता है और ये हमारे माइंड को काम कर देता है। काम मतलब कि हमारे माइंड में शांति देता है, बिल्कुल रिलैक्स फील करता है हमारी मसल्स को। तो ये क्या करता है, इसको भी जब हम ट्रैवल स्टार्ट करें उससे पहले कुछ पत्ते जो है पुदीने के हमें मुंह में रख लेने चाहिए, चबाने चाहिए और इसको अंदर कर लेना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इससे उल्टी का मन भी ठीक हो जाता है, जी मचलाने का मन भी इससे ठीक हो जाता है। पॉसिबल हो सके तो आप कुछ पत्ते जो हैं पुदीने के आप साथ में ले सकते हैं ड्यूरिंग ट्रैवल के, और आपको जब भी ज़रूरत पड़े, जब भी आपका मन थोड़ा सा भी ख़राब होने लगे तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है गाइज हमारे पास एप्पल विनेगर। एप्पल विनेगर में क्या होता है गाइस, एक ग्लास आप वाटर लीजिए और उसमें एक चम्मच आप डालिए एप्पल विनेगर का, और उसमें ऑप्शनली है एक चम्मच आप हनी का भी डाल सकते हैं और इस ड्रिंक को आप पी लीजिए। तो ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है हमारे Motion Sickness की प्रॉब्लम के लिए। नेक्स्ट है गाइस हमारे पास फेनुग्रीक, मतलब कि मेथी दाना। ये क्या होता है गाइस, एंटी नोजिएटिंग प्रॉपर्टीज़ इसमें होती हैं, इससे नोजिया की प्रॉब्लम हमें बिल्कुल नहीं होती है, वॉमिटिंग की प्रॉब्लम हमें बिल्कुल नहीं होती है ड्यूरिंग द ट्रैवल. तो जब हमें लगे कि हम ट्रैवल करने जा रहे हैं तो उससे थोड़ी देर पहले ही हमें फेनुग्रीक की इसकी कैंडीज़ भी मार्केट में अवेलेबल होती है, इसका पाउडर आसानी से मिल जाता है, इसकी सीड्स आसानी से मिल जाती हैं। कुछ दाने आप इसको मुंह में डाल के चबा भी सकते हैं, अंदर भी कर सकते हैं।
और इसका पाउडर भी ले सकते हैं, या फिर आप इसको चाय में डाल के, एक ऑप्शनली है कि आप हनी का चम्मच वहाँ पे डाल सकते हैं, ऑप्शन आप ले भी सकते हैं या इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। तो ये रेमेडी जो है ये भी Motion Sickness में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। नेक्स्ट है गाइज हमारे पास ल्यूकोराइज रूट लोजेंजिस। तो ल्यूकोराइज मतलब कि जो हमारे पास मुलट्ठी होती है, ये भी हमें बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है हमारी उल्टी आने में, जी मचलाने में। जो एक्स्ट्रा सलाइवा हमारी जी हमारे मुंह के अंदर बनता है ये उसको भी कट ऑफ कर देता है। तो क्या होता है, जब आप इसको अपना ट्रैवल स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले थोड़ा सा इसका छोटा सा टुकड़ा आप मुंह में डाल सकते हैं, इसको चूस सकते हैं। जो भी इसमें से मतलब निकलता है, जो प्रॉपर्टीज़ इसमें से निकलती हैं आप अंदर कर सकते हैं आसानी से। इसमें कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, ये बिल्कुल नेचुरल ही है। तो इसमें क्या करना है, इसके लोजेंजेस जो हैं वो मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं, आप लोजेंजेस भी ले सकते हैं, इसकी कैंडीज़ भी ले सकते हैं। तो ये हमारी Traveling में, हमारी Motion Sickness में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। नेक्स्ट है गाइस ऑरेंज जूस और कैंडी। ऑरेंज जूस की कैंडी, ऑरेंज जो होता है उसकी कैंडीज़ और उसका जूस भी आसानी से मार्केट में मिल जाता है, या खुद भी आप तैयार कर सकते हैं, या ऑरेंजेस भी डायरेक्ट आप अपने साथ में रख सकते हैं। जब आप ट्रैवल करते हैं, आपको थोड़ा सा भी लगे कि मेरा मन यहाँ पे ख़राब होने लगा, तो हल्के से पिंच के साल्ट के साथ या आप ऐसे ही खाली आप इसको ले सकते हैं, संतरे का जूस ले सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी है। इससे हमारा जो जी मचलाता है या उल्टी का मन करता है और हमारी लाइट हेडनेस जो हो रही है उसमें भी ये हेडेक में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आगे है हमारे पास चैमोमाइल टी। ये एक हर्ब होती है गाइस, हर्ब की टी होती है। तो ये इजीली हमें ग्रोसरी की जो स्टोर्स होते हैं या ऑनलाइन जो साइट्स हैं हमारे पास, जैसे अमेज़न है या स्नैपडील है या इंडियन मार्ट, तो आसानी से हमें यहाँ पे मिल जाती है ये वाली जो टी है। तो इसको डायरेक्ट हम टी ये अलग से पैक में आती है, तो इसको बनाइए और आप पी लीजिए सफ़र से पहले। और ये क्या करता है, हमारे जो स्टमक होता है उसको ये, उसके लिए ये हेल्पफुल है। हमारी जो स्टमक का एसिड होता है ये उसको रिड्यूस कर देता है और स्टमक की जो मसल्स होती हैं उसको ये बिल्कुल रिलैक्स कर देती है, जिससे हमें वॉमिटिंग की प्रॉब्लम नहीं होती है और ना ही हमें डिजीनेस की प्रॉब्लम यहाँ पे होती है। तो ये भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी है। नेक्स्ट है गाइस और लास्ट है हमारे पास फ्रेश एयर। फ्रेश एयर तो आप जानते हैं कि हर कंडीशन में हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। स्पेशली जब हम सफ़र कर रहे होते हैं तो उस टाइम में भी हमें फ्रेश एयर लेना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब हमें सफोकेशन होती है, सबसे पहले सफोकेशन की प्रॉब्लम हो, होती है, घुटन सी फील होने लग जाती है। अगर हमें फ्रेश एयर ना मिले तो हमें ऐसे लगता है कि जैसे अंदर कुछ घुट सा रहा है और हमें वॉमिटिंग की फीलिंग होने लग जाती है, हेडेक होने लग जाता है और हमें आगे जो भी Motion Sickness की प्रॉब्लम्स होती है वो होने लग जाती है।
अब हम बात करते हैं कि कैसे हम एलोपैथिक मेडिसिन के द्वारा Motion Sickness को ट्रीट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस देखते हैं। सबसे पहले anti histamines drug. Anti histamines drugs वैसे तो बहुत सारी लिस्ट है एंटी हिस्टामाइनिक ड्रग की, लेकिन दो ड्रग हैं जिनको हम Motion Sickness में यूज़ करते हैं, साइक्लिजिन एंड द ड्रामामाइन, जिसको डाइमिन हाइड्रामाइन कहते हैं। तो डाइमिन हाइड्रामाइन ड्रामामाइन जो है वो 50 एम जी रेगुलर टैबलेट में अवेलेबल होती है, च्यूई टैबलेट होती है, और बच्चों के लिए 25 एम जी च्यूई टैबलेट आती है। तो क्या होता है, ये साइक्लिजिन जो है वो ड्राउजीनेस साइड इफेक्ट कॉज करने वाली होती है, लेकिन जो ड्रामामाइन होती है वो लेस ड्राउजी होती है एज़ कंपेयर टू साइक्लिजिन। तो इसको बच्चों में यूज़ करना चाहिए, बच्चों में यूज़ ये होती है। और एक दूसरी ड्रग है इसकी डाइफिन हाइड्रामाइन, ये दोनों चिल्ड्रंस में यूज़ हो सकती हैं। तो नेक्स्ट है गाइस हमारे पास पोलामाइन स्किन पैच। ये एक एडहेसिव पैच होता है जिसको हम ईयर के पीछे लगाते हैं। तो जब हमने अपना ट्रैवल स्टार्ट करना है, हम अपने घर को छोड़ने वाले हैं ट्रैवल के लिए, तो क्या करना पड़ता है, हमें तीन चार घंटे पहले ही अपने कान के पीछे इसको एडहेसिव करना पड़ता है, इसको लगाना पड़ता है इस पैच को। तो जब और जब ट्रैवल हम करते हैं उसके तीन दिन बाद, चार दिन बाद हमें इसको चेंज करना पड़ता है अगर ज़रूरत पड़े तो। तो गाइज़ क्या होता है, इसको दो से बारह एज के जो बच्चे होते हैं, चिल्ड्रंस होते हैं, उनमें ये यूज़ नहीं करना चाहिए। तो जब आ, कोई पर्सन इसको यूज़ करता है, एडहेसिव पैच अपने कान के पीछे लगाता है, तो इसका एक टेस्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि ये कई बार क्या होता है, आ, बच्चे में ये जो तेरह साल से ऊपर होते हैं, ये कई बार उनकी स्किन को सेंसिटिव सेंसिटिविटी कॉज कर देता है, इसलिए इसका पहले ट्राई टेस्ट कर लेना चाहिए टू से ट्वेल्व के जो ऊपर के बच्चे होते हैं। तो चलिए बात करते हैं आगे एवोमाइन की। एवोमाइन टैबलेट में क्या होता है, इसमें प्रोमेथाजिन होता है, जो कि promethazine teoclate as ingredient present होता है इनटू द मेडिसिन. तो ये क्या करता है, जो ड्यूरिंग Motion Sickness के हमारी नोजिया होती है, वोमिटिंग होती है, ऐसे जो साइड इफ़ेक्ट कोज होने लग जाते हैं वहाँ पे, और अदर जो इफ़ेक्ट्स होते हैं ड्यूरिंग Motion Sickness के, जो इसको ट्रीट करने के लिए एवोमाइन टैबलेट यूज़ होती है। एवोमाइन टैबलेट जो है ये बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। तो इसको क्या कहते हैं, करते हैं सफ़र करने से पहले, ट्रैवल स्टार्ट करने से पहले इसको ले लेते हैं, आधे घंटे पहले इसको यूज़ करना चाहिए। तो गाइज़ ये थी कुछ मेडिसिन जिसको हम Motion Sickness में यूज़ करते हैं। तो गाइज़ आज की मेरी video कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। नेक्स्ट video में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए good bye, have a nice day.